असलामलेकुम स्टूडेंट्स मेरी इस वीडियो में एक्सरसाइज 5.2 क्लास 9 कोस्चन नम्र 3 का इसमें पार्ट करवाएं हैं आपको पता है आपका जो शॉर्ट है स्लेबस हो गया है कोरोना की वेज़े से तो कॉस्चन नम्र 3 के टू पार्ट जस्ट इंक्लिउड हैं 4 और 5 ये भी उसी तरीके से हैं जैसे कॉस्चन नम्र 2 आप लोगों ने किया है फॉर्ट पार्ट में भी फेक्टराइज करना है 5 x square माइनस 16 x माइनस 21 exercise 5.2 के questions आप लोगों को करवा रहे हूं तो इसी तरीके से first step पे common हमने देखना है कुछ भी common नहीं है 5, 16, 21 किसी टेबल पे डिवाइड नहीं होते और इधर x के variable last term में भी x variable नहीं है तो हम common नहीं ले 21 multiply 5 108 होता है आपको पता है last value को x square के coefficient से हमेशा multiply किया जाता है इधर 5 है तो 21 multiply 5 1055 दो ऐसे numbers चूज करने हैं जिनको multiply करने तो 1055 और minus करें तो 16 आए हमेशा इस sign को देखा जाता है मैंने अपनी last video में भी बताया है minus करें तो 16 आए वो कौन से दो ऐसे numbers है वो खुद यही दो numbers ही है 21 and 5 minus करें तो 16 आता है और multiply करें तो 105 आता है तो हम first value as it is last value as it is variable side पे 16 को two parts में कर लिया partitioning कर ली 21 minus 5 next step पे 5 x square minus 21 multiply with x 21 x minus minus plus यह signs multiply करना ज़रूरी है 5 x से multiply हो के 5 x minus 21 as it is दो pairs बना लिये first pair में हम क्या x common ले सकते हैं तो 5 x आ गया क्योंकि x2 में से x1 minus किया तो x आ गया 5 as it is minus 21 as it is x already बाहिर निकाल चुके हैं प्लास इस में से कुछ common नहीं आ रहा तो 1 common ले ले लेते हैं जब 1 common आता है तो वही values as it is आ जाती हैं यह center वाली bracket values same होनी चाहिए like terms होन एक दफा लिख लिए यह आपका final answer है इसी pattern पे हम इसका fifth part देख लेते हैं fifth part is 4 x square minus 17 x y plus 4 y square इस में से भी हम कुछ common नहीं ले सकते हैं क्योंकि first value में y नहीं है third value में x नहीं है variable common नहीं आ सकता और हम वैसे भी formula नहीं बना सकते हैं कुछ भी common नहीं ले सकते हैं 4 17 और 4 एक टे two x और two y यानि two two's a four four two's a eight x y होनी चाहिए थी जबकि इदर 17 x y है तो formula भी नहीं बन रहा है it means कि हम फिर factors बनाएंगे मैंने आपको बताया था जब तीन values हो तो या तो common check करते हैं या formula check करते हैं जब वो दो ना बन रहे हो तो factors बनाते हैं तो factors के लिए कोई से दो ऐसे numbers choose करन है center value के साथ तो वो दो कौन से ऐसे numbers हैं जिने multiply करें तो 16 आए प्लस करें तो 17 आए वो दो numbers आपने खुद से choose करने और वो दो numbers है 16 and 1 16 ones are 16 होता है और 16 plus 1 17 ही होता है first value as it is last as it is xy variable side पे कर लिया और 17 की partitioning कर दी next step पे 4 x square minus 16 को xy से multiply किया 16 xy minus plus minus xy ones are xy और plus 4 xy दो pairs बना लि क्योंकि 16 के डेबल में 4 आता है 4 के डेबल में 16 आता है 4 common ले लिया x के और x में से small x की power 1 है वो common आ गई 4 already बाहर x की 2 में से x minus कर दिया तो x की power 1 आ गई minus 16 के डेबल 4 के डेबल में 16 4 पे आता है x बाहर निकाल चुके है y आ गया minus इस में से देखें y common आ जाएगा क्योंकि y क small power 1 है इदे 2 है y की small power बाहर आ गई x minus plus minus 4 y की 2 में से y की 1 minus कर दिया तो y आ गया यह sign multiply करना जरूरी होता है minus plus minus और यह sign भी minus plus minus same like terms हो गई वो हमने एक दफार लिख लिख लिए x minus 4 y और जो outside the bracket values थी 4 x minus y वो भी आप लोगों ने लिख लिख लिया यह आपके पास final answer है hope so समझ आ गया होगा यह questions easily समझ आ गया होंगे मेरी next video में हम इसी exercise 5.2 के next questions देखेंगे so keep watching